दोस्तु हमारे चैनल घरेलू निसके को लाइक करें, कमेंट करें, सेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें नमस्कार दोस्तु दोस्तु आज हम बात करने वाले हैं पपीते के पत्ते के फाइदों के बारे में बात करेंगे दोस्तो पपीते का सेवन सेहत को काफी लाब पहुचाता है पपीते का सेवन करने से स्वास्ते सम्मंदी कई समस्याओं से छुटकारा मिलता है लेकिन क्या आप जानते हैं पपीते के साथ साथ पपीते के पत्तों का सेवन भी फाइदे मन्द होता है जी हाँ अगर आप पपीते के पत्ते का सेवन करते हैं तो इससे स्वास्ते सम्मंदी कई समस्याओं से छुटकारा मिलता है क्योंकि पपीते के पत्ते ओस्धिये गुणों से बरपूर होते हैं पपीते के पत्ते में विटामिन C, विटामिन A, विटामिन E, विटामिन B, विटामिन K, पेपेन, काई, मो, पेपेन जैसे कई फायदेमंद गुणवे विटामिन से मिनरल्स पाए जाते हैं जो सरीर को सु पपीते के पत्ते का काड़ा या फिर आप पपीते के पत्तों का पानी में उबाल कर भी सेवन कर सकते हैं। तो इसे प्लेट लेट से बढ़ने लगता है। डाइबिटीज में फायदेमंद। दोस्तों डाइबिटीज के मरीजों के लिए पपीते के पत्ते का सेवन फायदेमंद होता है। तो इससे इम्मुनिटी मजबूत होती है जो आपको वाइरस और बैक्टीरिया से सुरक्सित रखने में मदद करता है। पेट के लिए फायदेमंद। दोस्तों पपीते के पत्ते का सेवन पेट के लिए काफी फायदेमंद होता है। क्योंकि पपीते के पत्ते में पाये जाने वाले इंजाइम खाने को जल्दी पचाने का काम करता है। इसलिए इसका सेवन करने से पाचन तंत्र मजबूत होता है। और पाचन से जुड़ी समस्याएं दूर होती है। सरीर होता है डिटोक्स। दोस्तों सरीर में विसाक्त पधार्त जमा होने की वज़े से आप कई बिमारियों की चपेट में आ सकते हैं। लेकिन अगर आप पपीते के पत्ते का जूस या रस पीते हैं तो इससे सरीर डिटोक्स होता है जिससे सरीर स्वस रहता है। दोस्तो पपीते के पत्तों का सेवन बालों के लिए भी फायदे मंद होता है क्योंकि पपीते के पत्ते एंटी ओक्सिडेंट और एंटी फंगल गुणों से भरपूर होते हैं जो बालों को घना और मजबूत बनाते हैं साथ ही इसके सेवन से बाल जढने की समस्या भी कम होती हैं या फिर आप चाहे तो पपीते के पत्ते का पेस्ट बना कर भी बालों में लगा सकते हैं वजन कम करने में फायदे मंद दोस्तो अगर आप अपना वजन कम करना चाहते हैं तो आपको पपीते के पत्ते का जोस से पीना चाहिए क्योंकि इसमें फाइबर पाया जाता है जो वजन को कम करने में मददगार साबित होता है दोस्तों अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें और जादा से जादा सेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें